हालो फ्रेंब्स कैसे हम सभी असा करते हैं अच्छे और स्वस्त होंगें तो ये देखिए मेरे पती देव जी आए हुए हैं और उनके लिए चलिए ये वो रेन की ठंड बहुत जादा है तो थोड़ा सा चाह मैं बना देती हूं इनके लिए और उधर से आते समय लाए हैं थोड़ा सा साग कौन जी? चाना साग चाना साग और पालक साग लाए है तो बोले कि उसी को आज बनाना है तो मैं सोची चलो उसी को बना देती हूं पहले पहले फटबट में थोड़ा सा चाह चढ़ा देती हूं उसके बाद तो साग अब लोग देखिए ये देखिए क्या क्या लाए हुए है ये पालक लाए है नहीं चैना साग और ये रागत बाद ये बाबू कर रहें, को लाया है चोकलेट, अब देखिए नहीं खाया है थोड़ा समपको देड़ा है क्यों नहीं खाना है हाँ दोड़ो पापा से दोबाई है ये देख्वेए मैं निमबू वाला चाह dus वुद वाला चाह नहीं पीते हैं यह देखिए फ्रेंट चाह बन गई है और इनके लिए लाल चाह नीबू डाल दी गूर और इनको देने चलती हूं तो चलिए हम इसमें पानी सीधव को क्यांकर में गलिए जाधा कचरा नहीं कर लए है एक धो इसाग पूरी तरह से कट गई है तो मैं कराहिमा नहीं बनाओंगी मैं कोकर में ही बनाओगी क्राहिय के बनाऊं में तो बहुत time jesteśmy और मेरा चोटा सा gas is TWO हटम हो जाएगा इसलिमें कुकान में बना दौगी तही लगाऊं में तो रच्छी से बन जायगा नग क्राहिय में, भूटош लेगा फटम हो जाएगा और क्टा Maxwell में नहीं कालेगा यह दोनों बन जाएगा और उसके बाद में चावल बनाऊंगी उसके बाद खाएंगे हम लोग तो आप लोग बने रहे वीडियो में देखते रहें आई कि पानी बचा भुद था तो कराई में कुखा रही है तो लगब भू रहत ही गया है तो पूकर में बनाए नियुक तो फ्रेंड्स साग बनके तयार हो गया है और इसमें देखिए तेल बगएर डालेगी यह तेल इसमें डालेगा तेल आख लिए और अरा मिर्च नार तीखा था नहीं है खाला अधम तयार है साग भात और हम लोग यह गाओं का याद आगिया है पहली बार देखिए हम अब साग भात खाएंगे फस्तान हम नहीं खाएंगे इतना प्यास रहा है तो आप खालेंगे तो चलिए फैमिली बहुत है अब लोग खाना खा लेते हैं अगले वीडियो में तो यह साग भात हम लोग खाते हैं एंजोय करते हैं सबको बाइबाइब बाइब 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 झाल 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 झाल